Hello students, welcome to Geetanjali education academy e learning classes. आज हम कक्षा छठी का हिंदी विषय अध्ययन करेंगे। आपकी जो हिंदी की पुस्तक है उसका नाम है पलाश। जब आप अपनी क्रमांक सात ओपन करेंगे, खोलेंगे तो आप पहले पाठ पर पहुंच जाएंगे। पहले पाठ का जो शीर्षक है Aaya vasant Aaya vasant, यह एक कविता है और इस कविता के रचयिता, इस कविता के कवि सोहनलाल द्विवेदी जी हैं। तो नाम से ही समझ में आ रहा है कि इस कविता के अंदर वसंत ऋतु के बारे में कवि के द्वारा बताया गया है। Aaya vasant Aaya vasant, छाई जग में शोभा अनंत। वसंत ऋतु आ गई है और सारे जग में सुंदरता फैल गई है। शोभा का अर्थ होता है सुंदरता, जग का अर्थ होता है संसार, सभी संसार में अनंत मतलब अंतहीन सुंदरता फैल गई है। सरसों खेतों में उठी फूल, बोरे आमों में उठी झूल, बेलों में फूले नए फूल, पल में पतझड़ का हुआ अंत, Aaya vasant Aaya vasant. खेतों में जो सरसों के पौधे हैं उनके अंदर फूल आ गए हैं। आम के अंदर बोर, आम की मंजीरी, आम के फूलों को बोर बोर कहते हैं। बेल, जो बेल हैं उनके अंदर भी फूल आ गए हैं। पतझड़ का अंत हो गया है क्योंकि वसंत ऋतु आ गई है। लेकर सुगंध बह रही पवन, हरियाली छाई है वन वन, सुंदर लगता है घर आंगन, है आज मधुर सब दिग दिगंत, Aaya vasant Aaya vasant. क्योंकि वसंत ऋतु में सभी पौधे फलते फूलते हैं, पेड़ों में नई कोपलें आती हैं, उनकी सुगंध से जो हवा है वो भी सुगंधित हो गई है, सभी दूर हरियाली छाई हुई है, हर घर आंगन सुंदर हो गया है, चारों दिशाएं दूर दूर तक सुंदरता मधुर फैल गई है, मधुर हो गई हैं दिशाएं क्योंकि वसंत ऋतु आ गई है। भोरे गाते हैं नया गान, कोकिला छेड़ती कुहू तान, हैं सब जीवों के सुखी प्राण, इस सुख का हो अब नहीं अंत, घर घर में छाए नित वसंत। जो फूलों के खिलने से भोरे उनके ऊपर मंडरा रहे हैं, कोयल अपनी जो ध्वनि है उससे, अपनी जो कूक है उससे वातावरण को गुंजित कर रही है। सभी जीवों जीवों के अर्थात सभी जीवों का मन खुश हो रहा है ऐसे सुंदर दृश्य को देखकर। इस सुख का हो अब नहीं अंत, घर घर में छाए नित बसंत। ये सुख सदैव सभी के जीवन में बना रहे, इसका कभी अंत ना हो और हर घर में वसंत ऋतु मतलब सुख शांति उन्नति समृद्धि बनी रहे। तो सोहनलाल द्विवेदी जी ने इस वसंत ऋतु के ऊपर काफ़ी अच्छी कविता लिखी है। हम जब इसके पृष्ठ क्रमांक आठ पर आएंगे तो हम शब्दकोश पर आ जाएंगे। शब्दकोश में हमें काफ़ी सारे नए नए शब्द मिलेंगे। देखें ज़रा समझ, जैसे कि जग, जग मतलब जगत, संसार, दुनिया, वर्ल्ड इंग्लिश में कहेंगे। शोभा मतलब सुंदरता, ब्यूटी। अनंत मतलब जिसका कोई अंत ना हो, एंडलेस। बोरे मतलब आम की मंजरी, मैंगो ग्रोव्स। पल मतलब क्षण।
मोमेंट। पतझड़ मतलब पत्तों के गिरने की ऋतु, ऑटम। सुगंध मतलब अच्छी खुशबू, अरोमा, प्लीजेंट स्मेल। पवन मतलब हवा, विंड, वायु। दिग मतलब दिशा, डायरेक्शन। कोकिला मतलब कोयल, कुकू। नित मतलब हमेशा, ऑलवेज। मौखिक जो प्रश्न है स्पीकिंग स्किल्स, उसका पहला प्रश्न है प्रस्तुत कविता में किस ऋतु का वर्णन किया गया है? तो किसका वर्णन किया गया है? वसंत ऋतु का। दूसरा प्रश्न है प्रस्तुत कविता के कवि कौन हैं? तो प्रस्तुत कविता के कवि सोहनलाल द्विवेदी जी हैं। तीसरा प्रश्न है वसंत ऋतु किस ऋतु के बाद आती है? तो वसंत ऋतु पतझड़ के बाद आती है। वसंत ऋतु में किसकी तान सुनाई देती है? तो वसंत ऋतु में कोयल की तान सुनाई देती है। जो अगला प्रश्न है हमारा वो है लघुत्तरीय प्रश्न, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। ये राइटिंग स्किल्स में आएगा, लिखित में आएगा, इसको आपको अपनी कॉपी के अंदर लिखना है। सरसों कहाँ फूल उठी हैं? तो सरसों खेतों में फूल उठी हैं। किन चीज़ों से हमें ज्ञात होता है कि वसंत ऋतु का आगमन हो गया है? तो कैसे हमें पता चलता है? कविता के अनुसार खेतों में जो सरसों के पौधे हैं उनके अंदर फूल आ गए हैं, आमों में क्या आ गए हैं? बोर, बोर आ गए हैं, मंजरियाँ आ गई हैं, बेलों के अंदर फूल आ गए हैं, जो हवा है वो सुगंधित हो गई है, सभी दूर हरियाली छाई हुई है। तो इस तरीके से हमें पता चलता है कि वसंत ऋतु आ गई है। तीसरा प्रश्न है वसंत में सभी दिशाएं कैसी हो जाती हैं? तो वसंत में सभी दिशाएं मधुर हो जाती हैं। सब घर और आंगन वसंत में कैसे लगते हैं? तो सब घर और आंगन वसंत ऋतु में सुंदर लगते हैं। अगला प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन। लेकर सुगंध बह रही पवन पंक्ति में कवि किस प्रकार की सुगंध की बात कर रहे हैं, स्पष्ट कीजिए। तो इस, इस पंक्ति में कवि मधुर सुगंध की बात कर रहे हैं जो हवा के साथ बहकर सभी दिशाओं को महकाती है। दूसरा प्रश्न है वसंत ऋतु के रंग, गंध और स्वर सभी में मधुरता एवं महक है, कविता के आधार पर विवेचन कीजिए। तो कविता के आधार पर वसंत ऋतु में किस तरीके से रंग बिखरे हुए हैं, क्योंकि विभिन्न प्रकार के जो फूल हैं अलग-अलग पौधों में रंगीन फूल खिले हुए हैं, इस तरीके से पूरी धरती पर विभिन्न रंग फैले हुए हैं। उसी प्रकार से गंध की बात करें तो पेड़ों के अंदर जो नई कोपलें आ रही हैं, जो पौधों में नए-नए विभिन्न प्रकार के फूल खिले हैं, उनकी गंध से वातावरण सुगंधित हो रहा है। स्वर की बात करें तो कोयल की कूक से वातावरण गुंजित हो रहा है मधुर स्वर से। इन तीनों चीज़ों से वातावरण मधुर और मनमोहक हो रहा है। तीसरा प्रश्न है वसंत ऋतु में सब किस प्रकार सुखी हो जाते हैं? तो वसंत ऋतु में।
ये इस बारे में आप सोचिए और अपने पेरेंट्स से इस बारे में डिस्कशन कीजिए कि किस ऋतु में कैसा माहौल होता है। ऋतु के अनुसार हमारी आदतें भी बदलती है, मौसम बदलने से हमारी कई सारी आदतें बदलती हैं, उसके ऊपर विचार कीजिए। ठीक है, तो ये चैप्टर हमारा आज ख़त्म हुआ। लेसन नंबर वन, aaya vasant aaya vasant.